नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. patna के लोगों का दो साल का इंतजार आज पूरी तरीके से खत्म होने जा रहा है। हम बात कर रहे हैं Vande Bharat Express Train की। Vande Bharat Express Train आज से नियमित रूप से परिचालन उसकी शुरू हो जाएगी, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हरी झंडी दिखाकर इसकी शुरुआत करेंगे। वहीं आपको बताते चलें कि Vande Bharat Express Train को लेकर लगातार bihar के लोग काफी दिनों से इंतजार कर रहे थे और आज उनका इंतजार पूरी तरीके से खत्म होने जा रहा है। patna के लोगों को दो साल का इंतजार आज खत्म हो जाएगा। patna से आज रांची के बीच वंदे भारत नियमित परिचालन शुरू कर दिया जाएगा। पीएम मोदी मध्य प्रदेश के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस ट्रेन को रांची से हरी झंडी दिखाकर patna के लिए रवाना करेंगे। इस ट्रेन को लेकर लोगों के बीच गजब का उत्साह नजर आ रहा है। सुबह साढ़े दस बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। उद्घाटन स्पेशल के रूप में इसे रांची से patna के लिए चलाया जाएगा, जबकि बुधवार से ये ट्रेन patna से रांची और रांची से patna के बीच नियमित रूप से चलेगी। अधर patna से सोमवार सुबह चार बजे ट्रेन रैंक को रांची भेजा गया है। ये ट्रेन मंगलवार को उद्घाटन स्पेशल नंबर जीरो दो चार तीन नौ के रूप में चलेगी। इसके बाद इस ट्रेन का अट्ठाईस से नियमित परिचालन होगा। इस ट्रेन की बुकिंग चालू हो गई है। बुधवार से patna से ये ट्रेन सुबह सात बजे खुलेगी और दोपहर बाद एक बजे रांची पहुंचेगी, जबकि रांची से शाम सवा चार बजे खुलेगी और रात साढ़े दस बजे patna जंक्शन पहुंचेगी। वंदे भारत हफ्ते में छह दिन ही चलेगी। दरअसल सत्ताईस जून को पीएम मोदी मध्य प्रदेश के दौरे पर रहेंगे। सुबह करीब साढ़े दस बजे प्रधानमंत्री रानी कमलापति रेलवे स्टेशन पहुंचेंगे, जहां से एक साथ पांच वंदे भारत को वो हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। इसमें रानी कमलापति जबलपुर Vande Bharat express, Khajuraho Bhopal Indore Vande Bharat express, Madgaon यानी गोवा मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस, धड़वाड़ बेंगलुरु वंदे भारत एक्सप्रेस और हटिया patna Vande Bharat एक्सप्रेस शामिल है। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोपहर करीब तीन बजे शहडोल में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। प्राप्त जानकारी के अनुसार सत्ताईस जून को रांची वंदे भारत एक्सप्रेस उद्घाटन स्पेशल गाड़ी संख्या जीरो दो चार तीन नौ बनकर रांची से साढ़े दस बजे खुलेगी। उसके बाद दस पचास उसके बाद दस पचास बजे मेसरा, ग्यारह पैंतालीस बजे बरकाकाना, बारह बीस में चरही, बारह पैंतालीस में हजारीबाग टाउन, एक बीस में बरही, दो आठ में कोडरमा, दो पचास में पहाड़पुर, तीन चालीस में गया, चार तेईस में जहानाबाद होते हुए सत्रह बज के पच्चीस मिनट पे पटना जंक्शन पहुंचेगी। वहीं 28 जून से इसका नियमित परिचालन होगा। पटना रांची वंदे भारत ट्रेन गाड़ी संख्या दो दो तीन चार नौ पटना जंक्शन से सात बजे खुलेगी। उसके बाद आठ बज के पच्चीस मिनट पे वो गया पहुंचेगी। नौ बज के पैंतीस मिनट पे कोडरमा जाएगी। दस तैंतीस में वो हजारीबाग पहुंचेगी। ग्यारह पैंतीस में बरकाकाना पहुंचेगी और बारह बीस में मेसरा होते हुए एक बजे रांची पहुंच जाएगी। वापसी में अट्ठाईस जून को ही गाड़ी संख्या दो दो तीन पाँच जीरो रांची patna Vande Bharat express बनकर ट्रेन रांची से चार बज के पंद्रह मिनट में खुलेगी। इसके बाद चार बज के पैंतीस मिनट में वो मेसरा पहुंचेगी, सत्रह बज के तीस मिनट में वो बरकाकाना पहुंचेगी और अट्ठारह बज के तीस मिनट में हजारीबाग, उन्नीस बज के तीस मिनट में कोडरमा, बीस बज के पैंतालीस मिनट में गया होते हुए बाईस बज के पाँच मिनट पटना जंक्शन पहुंचेगी। हाई स्पीड यात्रा करने के लिए एडवांस बुकिंग में बड़ी संख्या में यात्रियों ने बुकिंग कर रखी है। तो जहां एक तरफ bihar के लोगों का इंतजार अब खत्म होने जा रहा है, Vande Bharat Express Train आज से नियमित रूप से परिचालन उसकी शुरू कर दी जाएगी। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हरी झंडी दिखाकर इसकी शुरुआत होगी। वहीं एडवांस बुकिंग भी Vande Bharat Express Train को लेकर काफी ज्यादा हो चुकी है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation.